हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना रिमेनिंग चैप्टर स्टार्ट करते हैं, उसी के आगे हम कंटिन्यू करते हैं। हम लास्ट वीडियो में पढ़ रहे थे पार्ट चौदह, मित्र को पत्र। ओके, हमने उसके क्वेश्चन आंसर हम कर चुके थे, tick the right answer and fill in the blanks हम कर चुके थे। आज हम उसके आगे करेंगे लैंग्वेज स्किल्स के क्वेश्चन। ओके, चलिए देखिए का नंबर दिया है, रिक्त स्थानों में सही शब्द भरिए। ओके, हमें इन जो ये यहाँ पर शब्द दिए हुए हैं, दो शब्द दिए, इनमें से एक रॉन्ग है एंड एक राइट है, तो आपको करेक्ट वर्ड यहाँ पर इस ब्लैंक्स में फिल करना है। फर्स्ट दिया है तेरह अगस्त को अनिकेत का जन्मदिन है। ओके, तो कौन सा वाला है आएगा, है या है, तो है। नेक्स्ट है टू नंबर, जन्मदिन का कार्यक्रम शाम को छः बजे शुरू हो जाएंगे या जाएगा, तो जन्मदिन का कार्यक्रम शाम को छः बजे शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट है सभी मित्र मिलकर मौज मस्ती करेगा या करेंगे, तो राइट क्या आएगा, करेंगे। सभी मित्र मिलकर मौज मस्ती करेंगे। फोर्थ नंबर है यह भी बहुत खुशी की बात है। फिर है ला, लास्ट फाइव नंबर, हमारे विद्यालय में वार्षिक उत्सव है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए खा नंबर, मात्रा लगाकर शब्द बनाइए ना, यहाँ पर ये शब्द गलत दिए हुए हैं, इन्हें हम मात्रा लगाकर हम इन्हें सही करेंगे। ओके, चलिए देखिए क्या दिया, जन्मदिन, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, जन्मदिन। कैसे लिखेंगे हम, जन्मदिन। ओके, नेक्स्ट है स्वकार लिखा है, तो क्या आएगा यहाँ पर, स्वीकार, स्वीकार। ओके, नेक्स्ट है संगत, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, संगीत। फिर है आयोजन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, आयोजन। ओके, नेक्स्ट है कृपया लिखा है यहाँ पर, है ना, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, कृपया। फिर नेक्स्ट है अप उपस्थित लिखा है, तो क्या आएगा यहाँ पर, उपस्थित।
उपस्थित। ओके, नेक्स्ट देखिए, वार्षिक लिखा है ना, क्या लिखा है यहाँ पर? वार्षिक। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर? सही शब्द क्या बनेगा यहाँ पर? वार्षिक, वार्षिक। ओके, फिर नेक्स्ट है खेल कद, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर सही? खेल कूद, खेल कूद। ओके, तो ये हमने मात्रा लगाकर इनसे नए शब्द बने, सही शब्द हमने इनके बनाए जो यहाँ पर गलत लिखे थे। जन्मदिन, तो जन्मदन लिखा था यहाँ पर, तो दा में छुट्टी की मात्रा आया। फिर नेक्स्ट स्वीकार, वा में बड़ी की मात्रा। फिर है संगीत, तो गा में बड़ी की मात्रा। फिर है उपस्थित, तो सा में छुट्टी की मात्रा। फिर आयोजन लिखा था, तो ये क्या है करेक्ट? आयोजन, तो या में ओ की मात्रा। फिर है वार्षिक, तो सा में छुट्टी की मात्रा। फिर है कृपया, तो नीचे यहाँ पर ऋषि की। ओके, फिर नेक्स्ट है खेल कद, तो खेल कूद, तो का में बड़ू की मात्रा आएगा। तो ये हमने सही शब्द मात्रा लगाकर हमने बनाया। ओके, चलिए अब आप क्या करेंगे? होमवर्क। ओके, तो होमवर्क में आप क्या करेंगे? इस पत्र लेखन को जो हमने पाठ 14 पढ़ा, मित्र को पत्र, आप ये पत्र लेखन को एक बार अच्छे से फिर से रिवाइज करेंगे और इसे अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे लिखने की। आप भी अपने मित्र को पत्र कैसे लिख सकते हैं यह आप प्रैक्टिस करेंगे। Okay students, and I hope you your fair notebook completed. Okay, आपने अपनी फेयर नोटबुक कंप्लीट की होगी। लास्ट डे मैंने आपको होमवर्क भी दिया था, जब हम क्वेश्चन आंसर हमने किया था, तो क्वेश्चन आंसर आपने अपनी फेयर नोटबुक में कंप्लीट किया होगा और नहीं किए हैं तो आप कर लेंगे। और आज का भी ये वर्क अपनी ये वाले ये जो है अपनी बुक में फिल कीजिएगा। ओके, इसको आप अपनी फेयर नोटबुक में कंप्लीट नहीं, नहीं लिखिएगा, आप इसे सिर्फ ओनली बुक पर ही फिल कीजिएगा। Okay students, okay, bye bye, good day.